हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन की एक भर्ती को लेकर बड़ी खबर आ रही है साथियों। इस भर्ती को लेकर अब बड़ा बदलाव हो गया है। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन यानी HSSC इस भर्ती के लिए एग्जाम नहीं लेगा। अब ये भर्ती बिना परीक्षा के ही होगी। इंटरव्यू आधार पर इस भर्ती में सिलेक्शन किया जाएगा। HSSC किन पदों के लिए परीक्षा नहीं लेगा और इंटरव्यू बेस पर सीधी भर्ती होने वाली है, इसके बारे में अगर आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana digital free shiksha के YouTube चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा का एकमात्र विश्वसनीय चैनल जिसके ऊपर हरियाणा की सभी प्रकार की भर्तियों से रिलेटेड जानकारी रेगुलर प्रोवाइड करवाई जाती है, इसलिए अगर आपको भी सही और सटीक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले चाहिए तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। दोस्तों, आपने पहले देख भी लिया होगा कि इस भर्ती की जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में जानकारी आई थी उसकी भी सूचना सबसे पहले हमारे चैनल पर दी गई थी, इसलिए आप इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें क्योंकि ये जानकारी भी आपको सबसे पहले दी जा रही है। चलिए आप देखते हैं आज की बड़ी खबर। साथियों, पहले ये न्यूज़ देख लीजिए, उसके बाद आपको अच्छी तरह से बताया भी जाएगा कि किस भर्ती के ऊपर प्रॉब्लम आ रही है और उस भर्ती के ऊपर आगे डिसीजन बदल भी सकता है। कोरोना महामारी के साथ ही अब ब्लैक फंगस के मरीजों की बड़ी संख्या को देखते हुए सरकार ने मेडिकल सेक्टर में विशेष भर्ती का फैसला लिया है। डॉक्टरों व नर्सिंग स्टाफ के अलावा टेक्नीशियन की भर्ती भी की जाएगी। इन पदों को हरियाणा लोक सेवा आयोग के दायरे से बाहर किया जाएगा ताकि स्वास्थ्य विभाग सीधी भर्ती कर सके। CM का कहना है कि कमेटी बनाकर भर्ती होगी, वॉक इन इंटरव्यू लेंगे और मेरिट व योग्यता के आधार पर सीधा चयन होगा। यानी कि साथियों, जो तीन प्रकार के पदों का जिक्र किया गया है, डॉक्टर, स्टाफ नर्स और टेक्नीशियन, तो इसमें से डॉक्टर के पदों पर इससे पहले भी सीधी भर्ती हो चुकी है। आपको पता भी होगा 450 डॉक्टरों के लगभग वो सीधी भर्ती हुई थी और वो भी इंटरव्यू आधार पर की गई थी। अब बात करते हैं नर्सिंग स्टाफ और टेक्नीशियन की। तो साथियों, सबसे जो बड़ी भर्ती होने वाली है वो नर्सिंग स्टाफ की होने वाली है। 1500 पदों के लगभग जो HSSC एडवर्टाइजमेंट निकाल रखी है उसकी एग्जाम डेट भी आ गई थी, लेकिन ग्राम सचिव एग्जाम लीक होने के बाद इस परीक्षा को भी पोस्टपोन कर दिया गया था। तो जहां तक CM साहब ने यह कहा कि हरियाणा लोक सेवा आयोग के दायरे से भी बाहर किया जाएगा इन पदों को, तो हो सकता है साथियों ये नर्सिंग स्टाफ की भर्ती के ही जिक्र किया जा रहा हो, क्योंकि स्टाफ सिलेक्शन भर्ती निकाल चुका है और उनको अब इन पदों को दायरे से बाहर करना जरूरी है, उसी के बाद ही ये भर्ती की जा सकती है। कल के वीडियो को देखकर कई साथियों के कमेंट आ रहे थे कि ये भर्ती कॉन्ट्रैक्ट बेस रहेगी या पक्की भर्ती रहेगी। तो साथियों, अभी इस भर्ती की ज़्यादा जानकारी तो आई नहीं है। कल सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस में CM साहब ने घोषणा की है, इससे पहले इस भर्ती का कोई जिक्र नहीं था। हाँ, स्टाफ की कमी का मुद्दा तो काफ़ी बार उठ चुका है। अगर कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस का वीडियो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दिया गया है और ऊपर आई बटन पर भी उस वीडियो का लिंक है, आप जाकर देख सकते हैं। साथियों, अगर हमारे हिसाब से देखा जाए तो अगर ये भर्ती कॉन्ट्रैक्ट बेस करनी होती तो हरियाणा लोक सेवा आयोग के दायरे से बाहर करने का जिक्र जो किया है खट्टर साहब ने इन पदों को, तो वो करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट बेस भर्ती तो सरकार वैसे भी कर सकती है और बाद में जब पक्की भर्ती होती तो उन कैंडिडेटों को हटाकर और पक्के कैंडिडेट वहाँ पर लगा दिए जाते। तो हमारे हिसाब से तो कहीं ना कहीं स्टाफ नर्स के पदों की जो भर्ती है HSSC ने निकाल रखी है, उसी भर्ती का जिक्र हो रहा है और वो HSSC के दायरे से बाहर निकालकर और अब इन पदों को सीधी भर्ती के द्वारा भरा जाएगा। लेकिन साथियों, ये कन्फर्म नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अनुमान लगाया जा रहा है, क्योंकि जब इस भर्ती की ज़्यादा जानकारी आएगी तभी ये कन्फर्म हो पाएगा। और इस बारे में आपकी क्या राय है, क्या ये भर्ती सीधे इंटरव्यू के तौर पर होनी चाहिए या फिर HSSC एग्जाम के द्वारा ये भर्ती पूरी होनी चाहिए? कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।